हिंदी गद्य के विकास पर आधारित प्रश्नों को हम इस वीडियो के माध्यम से आपसे साझा कर रहे हैं। यह वीडियो आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, अतः बिना किसी देरी के आइए हम प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक हैं, तो आपका सही विकल्प है श्याम सुंदर दास। श्याम सुंदर दास जी सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक हैं। अगला प्रश्न है, आनंद कादम्बिनी पत्रिका का संपादन करते थे, तो आनंद कादम्बिनी पत्रिका का संपादन बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, प्रजा हितैषी समाचार पत्र का संपादन किया, तो प्रजा हितैषी समाचार पत्र का संपादन राजा लक्ष्मण सिंह ने किया था। अगला प्रश्न है, प्रारंभिक गद्य लेखकों में से एक हैं, प्रारंभिक गद्य लेखकों में से एक हैं सदा सुखलाल, सदल मिश्र, शिव प्रसाद सितारे हिंद या लल्लूलाल। तो प्रारंभिक गद्य लेखक में शिव प्रसाद सितारे हिंद का नाम उल्लेखनीय है। यहाँ पर देखिए ये दो राज्य जो है मिसप्रिंट हो गया है। तो देखिए प्रारंभिक गद्य लेखकों में से एक है शिव प्रसाद सितारे हिंद। अगला प्रश्न है कि निम्न में से अष्टयाम की भाषा है, तो अष्टयाम की भाषा ब्रजभाषा है। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी? तो हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने दी। अगला प्रश्न है, ध्रुव स्वामिनी के लेखक कार हैं, यानी यहाँ पर नाटककार होना चाहिए। ध्रुव स्वामिनी नाटक विधा की रचना है जो कि जयशंकर प्रसाद की बहुत ही प्रसिद्ध नाटक है। अगला प्रश्न है कि मैं इनसे मिला किस विधा की रचना है? तो मैं इनसे मिला संस्मरण विधा की रचना है। भारतेंदु युग के लेखक हैं, भारतेंदु युग के लेखक प्रताप नारायण मिश्र हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी प्रदीप के संपादक थे बालकृष्ण भट्ट। तार सप्तक प्रकाशित हुआ उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में पहला तार सप्तक प्रकाशित हुआ था। दूसरा तार सप्तक जो था वो उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ और तीसरा तार सप्तक उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ, उन्नीस सौ उनसठ में प्रकाशित हुआ और चौथा जो तार सप्तक था वो उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। अगला प्रश्न है कि यात्रा के पन्ने किस विधा की रचना है? तो यात्रा के पन्ने जो है वो यात्रावृत्त विधा की रचना है जो कि राहुल सांकृत्यायन की रचना है।
वट वृक्ष के रचयिता रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। वट वृक्ष या वट पीपल जो है वो रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। अगला प्रश्न है, सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी, प्रयागराज, कौशाम्बी, इलाहाबाद। तो देखिए प्रयागराज जो कि इलाहाबाद का वर्तमान नाम है, तो आप यहाँ पर इलाहाबाद लिखेंगे, इसलिए क्योंकि उस समय जब सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म हुआ था तब इलाहाबाद का नाम इलाहाबाद ही था, ना कि प्रयागराज था, इसलिए आप इसमें से सही विकल्प इलाहाबाद को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है कि छायावाद के कवि थे, तो आप जानते हैं छायावाद के चार कवि प्रमुख हैं जिन्हें छायावाद का स्तंभ कहा जाता है। जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंदन पंत और निराला जी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इन चारों कवियों को छायावाद का स्तंभ माना जाता है। तो इन चारों कवियों में से जयशंकर प्रसाद सही विकल्प है, इसलिए आप जयशंकर प्रसाद को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है, गिल्लू किसकी रचना है? गिल्लू आप जानते हैं कि महादेवी वर्मा जी की रचना है। सरस्वती पत्रिका है, सरस्वती पत्रिका जो है वह द्विवेदी युग की पत्रिका है। अगला प्रश्न है, भारतेंदु युग की पत्रिका नहीं है, तो भारतेंदु युग की पत्रिका जो है वो सरस्वती नहीं है, क्योंकि इससे पहले आपने पढ़ा कि जो सरस्वती पत्रिका है वो द्विवेदी युग की पत्रिका है। और भारतेंदु युग की ये तीनों पत्रिकाएं हैं, आनंद कादम्बिनी, हरिश्चंद्र चंद्रिका, ब्राह्मण। अगला प्रश्न है कि काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना की गई थी, तो काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना श्याम सुंदर दास के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, त्रिवेणी किस विधा की रचना है? तो त्रिवेणी जो है वो आलोचना विधा की रचना है। अगला।